Do good and forget, नेकी कर दरिया में डाल, नेकी कीजिए और भूल जाइए। I am Bharat Sahni. आज हम लोग इनडायरेक्ट में INTERROGATIVE सेंटेंस का कैसे इनडायरेक्ट बनाया जाता है उसी को हम लोग आज देखेंगे। तो ये academic exams में तो ज़्यादा पूछा ही जाता है, लेकिन इसके अतिरिक्त SSC, SSC, CGL, air force और तमाम एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। तो जब हमको बेसिक नहीं आएगा, अगर यह नहीं आता है तो फिर हम आगे सॉल्व नहीं कर पाएंगे। तो आज हम लोग यही देखेंगे कि indirect speech में INTERROGATIVE सेंटेंस को कैसे बनाया जाता है। उसके पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए ताकि आप कभी भी उसको देख सकें। और ये सिलसिला रुकने वाला नहीं है, ये चलता ही जाएगा। कब तक? जब तक english में पढ़ाई करवा के मैं आपको नौकरी नहीं दिलवा देता। और नौकरी दिलवाने के बाद फिर भी आपको इस चैनल पर बने रहना है, क्योंकि नौकरी पाने के बाद अंग्रेजी जो बोलने के लिए सीखना है। तो ये जब हमारा ग्रामर पोर्शन ख़त्म हो जाएगा तो उसके बाद हम लोग वही सीखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग इनडायरेक्ट। अब इनडायरेक्ट बनाते समय कुछ चीज़ों को आपको ध्यान देना होगा। जैसे इसमें रिपोर्टिंग स्पीच होता है, जैसे मान के चलिए he says comma inverted comma में I am going, तो यह जो है रिपोर्टिंग स्पीच है, रिपोर्टिंग स्पीच। और यह जो कामा इन्वर्टेड कामा के अंदर होता है इसे कहा जाता है रिपोर्टेड स्पीच, रिपोर्टेड स्पीच। अब ध्यान देना है जो रूल्स लागू होगा INTERROGATIVE सेंटेंस का वो कैसे लागू होगा। इस नियम को मैं थोड़ा सा लिख देता हूं, देखिए ध्यान दीजिए, यह रिपोर्टिंग स्पीच है और यह रिपोर्टेड स्पीच है। यदि रिपोर्टेड स्पीच यानी कि यह वाला जो सेंटेंस है, यह सेंटेंस अगर INTERROGATIVE है, अगर INTERROGATIVE है तो रिपोर्टिंग स्पीच यानी कि इसका जो verb होता है यानी कि से, सेज, सेड या say to, says to, said to जो होता है उसको हम say, says, said, say to, says to अथवा सेड को क्रमशः बदल देते हैं। किससे किसमें बदल देते हैं?
चलिए ध्यान दीजिए, जब रिपोर्टेड स्पीच का वाक्य INTERROGATIVE होता है, यह वाला सेंटेंस यहाँ तो अफर्मेटिव है, लेकिन जब INTERROGATIVE होगा तब, अभी तो यह अफर्मेटिव है, जब यह INTERROGATIVE होगा तो से अथवा से टू को आस्क में, सेज या सेज टू को आस्क्स में, सेड या सेड टू, सेड टू को आस्क्ड में बदल देते हैं। इसके अतिरिक्त अगर चाहें तो सेड या सेड टू को, ध्यान दीजिए, से या से टू को आस्क में, सेज या सेज टू को आस्क्स में, सेड या सेड टू को आस्क्ड में बदल देते हैं। लेकिन इसके अलावा सेड या सेड टू को आस्क्ड में, इंक्वायर्ड में, क्वेश्चन्ड में और इंट्रोगेटेड में भी बदलते हैं। तो क्या केवल सेड या सेड टू को ही बदल सकते हैं इंट्रोगेटेड में, इंक्वायर्ड में, क्वेश्चन्ड में, आस्क्ड में? नहीं, say, says, say to, says to को भी हम आस्क्स में, क्वेश्चंस में, इंक्वायर्ड्स में बदल सकते हैं। अब हम थोड़ा सा एग्जाम्पल्स लेते हैं और उसके बाद फिर हम लोग देखते हैं। ध्यान दीजिए, जो पहला क्वेश्चन है, Ram says to me do you read the book. Ram मुझसे कहता है क्या तुम किताब पढ़ते हो। अब यहाँ देखिए, यह प्रेजेंट में है, यह भी प्रेजेंट में है, लेकिन ऐसी स्थिति में हम सेज टू को आस्क्स में बदलेंगे। क्यों बदलेंगे? क्योंकि रिपोर्टेड स्पीच का सेंटेंस INTERROGATIVE है। तो अब हमें यहाँ ये पता चलता है कि जो रिपोर्टेड स्पीच का सेंटेंस होता है वह दो तरह का सेंटेंस होता है। एक होता है येस या नो टाइप क्वेश्चन, येस या नो टाइप का सेंटेंस होता है जिसमें हेल्पिंग VERB पहले आता है और हेल्पिंग VERB पहले आने के कारण वह INTERROGATIVE सेंटेंस होता है। दूसरा आता है जिसमें डब्ल्यू एच वर्ड्स, जिसमें डब्ल्यू एच वर्ड्स रहते हैं, जैसे why, what, when, where, how many, how much, तो उसका सेंटेंस कैसे बनेगा ये भी हम लोग देखेंगे। जो यस नो टाइप है उसका सेंटेंस और जो, जो डब्ल्यू एच है उसका हम सेंटेंस देखेंगे कैसे बनेगा। रूल्स हम बाद में देखेंगे, पहले एग्जाम्पल देख लेते हैं। राम सेज टू मी को जब हम इनडायरेक्ट में बदलेंगे तो हो जाएगा राम आस्क्स मी।
देखिए, जब आप किताब पढ़ रहे होते हैं तो ये इस टाइप का क्वेश्चन मिलना मुश्किल होता है, हमेशा सेड या सेड टू ही मिलेगा। लेकिन आस्क ये जो है आस्क्स जो मैं बता रहा हूँ, ये मान के चलिए कि आपको किताब में जल्दी मिलेगा नहीं, एक आध जो बेहतर किताबें हैं उसमें बता देता है। राम आस्क्स मी, और जब भी रिपोर्टेड स्पीच INTERROGATIVE होता है तो कनेक्टिविटी के रूप में हम इफ़ या वेदर का प्रयोग करते हैं। और जब इफ़ या वेदर का प्रयोग करते हैं तो इसके तुरंत बाद का जो सेंटेंस होता है वो अफर्मेटिव बना देते हैं। अभी हम केवल समझ रहे हैं, अभी नियम लिख के बता रहे हैं। अब देखिए, राम मुझसे कहता है कि क्या तुम किताब पढ़ते हो, तो तुम का मतलब मैं। अक्सर INTERROGATIVE वर्ड में, अक्सर INTERROGATIVE सेंटेंस में यू ही आएगा जो रिपोर्टेड स्पीच का सब्जेक्ट होगा। तो राम मुझसे पूछता है कि क्या मैं पढ़ता हूँ, क्या मैं किताब पढ़ता हूँ, तो इसका मतलब हो जाएगा इफ या वेदर, और यू को बदल देंगे आई में, if I read the book. अभी हो सकता है आपको समझ में ना आए, और यहाँ इन्वर्टेड कामा हटा, यहाँ INTERROGATIVE मार्क हटा करके फुल स्टॉप लगा देते हैं। अब इसको देखिए, इसका जब हम INDIRECT बनाएंगे तो सेड टू को हम आस्क्ड में बदल देंगे। देखिए, ये एक चीज़ मैंने बताया कि चाहे सेड टू को आप आस्क्ड में बदलिए, क्वेश्चनड में बदलिए, इंक्वायर्ड में बदलिए या इंट्रोगेटेड में बदलिए, लेकिन अक्सर हम आस्क्ड में ही बदलते हैं। अभी मैं बताऊंगा कि कब क्वेश्चनड में भी बदला जा सकता है, कब इंक्वायर्ड में भी बदला जा सकता है और कब इंट्रोगेटेड में भी बदला जा सकता है। तो राम सेड टू को हम आस्क्ड में बदल देंगे, राम आस्क्ड मी। अब देखिए, हेल्पिंग VERB की सहायता से INTERROGATIVE सेंटेंस है तो कनेक्टिविटी के रूप में इफ या वेदर का प्रयोग करेंगे और इसको अफर्मेटिव सेंटेंस में बदल देंगे, यानी कि आई रीड द बुक। अब यहाँ ध्यान देना है कि जब रिपोर्टिंग स्पीच प्रेजेंट में होता है तो रिपोर्टेड स्पीच का जो सेंटेंस होता है वह किसी अलग टेंस में नहीं बदलता है, लेकिन जब रिपोर्टेड, जब रिपोर्टिंग स्पीच पास्ट टेंस में होता है तो रिपोर्टेड स्पीच भी क्रमशः प्रेजेंट से पास्ट में बदल जाता है। अगर ये चीज़ें समझ में नहीं आ रही तो इसके पहले की जो दो वीडियो है उसको देख लीजिए। तो यह प्रेजेंट इंडिफिनिट है तो यह किसमें बदल जाएगा, पास्ट इंडिफिनिट में। और पास्ट इंडिफिनिट में मेन VERB का सेकेंड फॉर्म लगता है और रीड है तो रीड का रीड रेड, रेड ही होता है, स्पेलिंग एक ही है इसलिए हमने वही लिखा है, रीड द बुक। अब INTERROGATIVE मार्क नहीं लगेगा। यहाँ देखिए मैंने इसको ऐसे इसलिए लिख दिया कि जब हम INDIRECT बनाते हैं तो सेड या सेड टू दोनों कोई रहे, केवल सेड रहे तो भी या सेड टू रहे तो भी हम इसको आस्क्ड में ही बदलते हैं। तो हो जाएगा राम आस्क्ड और कामा इन्वर्टेड कामा हटा करके। अब देखिए यहाँ जब INTERROGATIVE जब INTERROGATIVE वर्ड की सहायता से ये रिपोर्टेड स्पीच है तो ऐसी स्थिति में हम इफ या वेदर का नहीं बल्कि जो INTERROGATIVE वर्ड होता है यानी कि डब्ल्यू एच वर्ड होता है उसी को हम कनेक्टिविटी के रूप में लगाते हैं और नेक्स्ट जो होता है सेंटेंस उसको हम अफर्मेटिव सेंटेंस में ही रख देते हैं। यानी कि व्हाई लग गया कनेक्टिविटी। अब इसके बाद सब्जेक्ट का प्रयोग होगा यानी कि यू, और यू यहाँ क्या मिल रहा है सब्जेक्ट के रूप में, राम सेड, राम ने कहा तुम किताब क्यों पढ़ते हो, तो इसका मतलब मैं क्यों पढ़ता हूँ, तो ये हो जाएगा व्हाई। अब चूंकि ये पास्ट में है तो ये भी पास्ट में हो जाएगा, why I read the book, why I read the book. अब हम इसका रूल्स देख लेते हैं कि ऐसा कैसे हो गया है, तो इस रूल्स को हम लोग देख लेते हैं। देखिए फिर से ध्यान दीजिए, जो INTERROGATIVE सेंटेंस होता है दो प्रकार का होता है। एक तो वह होता है जो यस या नो टाइप का होता है, यानी कि हेल्पिंग VERB पहले रहता है, तो वह हो गया एक INTERROGATIVE सेंटेंस। और एक INTERROGATIVE सेंटेंस होता है जिसमें डब्ल्यू एच वर्ड्स यानी कि what, where, when, why, how many, how much, इस तरह के वर्ड्स पहले रहते हैं। तो यदि रिपोर्टेड स्पीच का वाक्य हेल्पिंग VERB के सहायता से है, ध्यान दीजिएगा अभी केवल हम एक ही देखेंगे, डब्ल्यू एच वर्ड्स इसको बाद में देखेंगे। जब हेल्पिंग VERB की सहायता से INTERROGATIVE है, अगर मान लीजिए हेल्पिंग VERB की सहायता से INTERROGATIVE सेंटेंस है, तो कामा और डबल इन्वर्टेड कामा को हटा करके कनेक्टिविटी के रूप में इफ या वेदर का प्रयोग करते हैं। होता क्या है, जब अफर्मेटिव सेंटेंस होता है तो कनेक्टिविटी के रूप में हम दैट का प्रयोग करते हैं, लेकिन जब INTERROGATIVE सेंट-, जब रिपोर्टेड स्पीच INTERROGATIVE सेंटेंस होगा तो हम इफ या वेदर का कनेक्टिविटी के रूप में प्रयोग करेंगे। और रिपोर्टेड स्पीच के सेंटेंस को ध्यान देना है, ये भी को अफर्मेटिव में लिख करके प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर जो प्रश्नवाचक चिन्ह होता है यानी कि यह वाला, इसको हटा करके फुल स्टॉप का प्रयोग करते हैं। शेष नियम पूर्ववत रहता है। शेष नियम पूर्ववत का मतलब ये हो गया कि यदि रिपोर्टिंग स्पीच पास्ट में है तो रिपोर्टेड स्पीच भी क्रमशः पास्ट में ही बदल जाता है। और भी जो नियम है जैसे विल को वुड में, शैल को शुड में, कैन को कुड में, मे को माइट में, दिस को दैट में, कम को गो में, ये सारा नियम इसमें लागू होगा। अब देखिए इसी के अकॉर्डिंग हम कैसे इसको indirect speech में बदल रहे हैं।
रिपोर्टिंग स्पीच सेड या सेड टू को आप आस्क्ड में बदल दीजिए या क्वेश्चनड में बदल दीजिए या इंट्रोगेटेड में बदल दीजिए या इंक्वायर्ड में बदल दीजिए, लेकिन अक्सर हम आस्क्ड में ही बदलते हैं। He asked, he asked me. अब यहाँ देखिए हेल्पिंग VERB पहले है ना, तो जब हेल्पिंग VERB की सहायता से यह interrogative सेंटेंस है तो कनेक्टिविटी के रूप में आप इफ का प्रयोग कीजिए या वेदर का प्रयोग कीजिए, दोनों सही है। लेकिन ज़्यादातर वेदर जो होता है ये बेहतर माना जाता है, लेकिन जब हम लोग लिखते हैं तो इफ़ का ही प्रयोग ज़्यादा करते हैं, ये भी सही है। तो इफ़ या वेदर का प्रयोग कर लेंगे। उसके बाद इसको अफर्मेटिव सेंटेंस में चेंज कर देंगे। अफर्मेटिव सेंटेंस में चेंज करने का मतलब यह होता है कि जो सब्जेक्ट होता है उसको पहले लिखेंगे। तो सब्जेक्ट हमें यू मिल रहा है, अब यू किसमें बदलेगा? ही सेड टू मी, उसने मुझसे कहा कि आज तुम स्कूल जा रहे हो क्या, क्या तुम आज स्कूल जा रहे हो, यानी कि मैं जा रहा हूं। तो यहाँ यू को किसमें बदल देंगे? आई में, तो हो जाएगा। अब देखिए ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस है, शेष नियम पूर्ववत रहेगा, यानी कि रिपोर्टेड, रिपोर्टिंग स्पीच जब पास्ट में हो तो रिपोर्टेड स्पीच भी पास्ट में ही बदल जाता है, यानी कि यह प्रेजेंट कंटिन्यूअस में है तो यह किसमें बदल जाएगा? पास्ट कंटिन्यूअस में, यानी कि हो जाएगा I was going to school. अब टुडे का, टुडे का हो जाता है दैट डे, टुडे का दैट डे। और देखिए यहाँ interrogative मार्क है लेकिन हम फुल स्टॉप लगाएंगे। तो इस नियम को आप ध्यान से इसको देख लीजिए, चाहे तो आप इसको नोट कर लीजिए, तब जाके आप ज़्यादा से ज़्यादा एग्जाम्पल करेंगे तो क्लियर हो जाएगा। अगर एक आध एग्जाम्पल ऐसा है जो interrogative का सेंटेंस है तो आप कमेंट बॉक्स में हमें जरूर लिख के कहिए कि सर इसका नहीं बन रहा, तो मैं बना करके आपको रिप्लाई कर दूंगा। हम लोग इसमें थोड़ा और एग्जाम्पल देख लेते हैं। ध्यान दीजिए, Hari said to me have you eaten an apple. Hari मुझसे कहा क्या तुमने एक सेब खा लिया है। तो interrogative तो है या interrogative सेंटेंस, तो जब interrogative है तो रिपोर्टिंग स्पीच के सेड या सेड टू को हम आस्क्ड में बदल देंगे, यानी कि हो जाएगा Hari asked me, comma inverted comma को हटा करके अब यही ध्यान देना है कि कनेक्टिविटी के रूप में हम इफ का प्रयोग करेंगे या तो वेदर का प्रयोग करेंगे।
क्यों इफ या वेदर का प्रयोग किया हम लोगों ने? क्योंकि जो यह रिपोर्टेड स्पीच है यह हेल्पिंग verb की सहायता से interrogative सेंटेंस है। अब इसका जो यह सेंटेंस बनेगा यह अफर्मेटिव में बनेगा। तो अफर्मेटिव का जो रूल है वह यह होता है कि सब्जेक्ट पहले रहता है, उसके बाद हेल्पिंग verb रहता है, उसके बाद मेन verb और उसके बाद ऑब्जेक्ट रहता है। तो हरि आस्क्ड मी, हरि ने मुझसे पूछा इफ, अब मुझसे पूछा कि क्या तुमने एक सेब खा लिया है, यानी कि मैंने एक सेब खा लिया। अब आई, अब चूंकि ये प्रेजेंट परफेक्ट में है तो जब इसको हम बदलेंगे तो यह हो जाएगा पास्ट परफेक्ट टेंस में, यानी कि I had eaten an apple. ठीक है, एक एग्जाम्पल और लेते हैं। देखिए इसका जब हम इनडायरेक्ट बनाएंगे तो I said, मैंने कहा, did Radhika meet me yesterday, क्या राधिका मुझसे कल मिली। तो ऐसे में सेड को हम आस्क्ड में बदल देंगे। क्यों आस्क्ड में बदल देंगे? क्योंकि जो रिपोर्टेड स्पीच है यह interrogative सेंटेंस है। कैसे interrogative सेंटेंस है? क्योंकि हेल्पिंग verb पहले लगा हुआ है और interrogative मार्क भी लगा हुआ है। तो फिर यहाँ कनेक्टिविटी के रूप में हम इफ या वेदर का प्रयोग करेंगे। क्यों इफ या वेदर का प्रयोग करेंगे? क्योंकि हेल्पिंग verb पहले लगा हुआ है। अब इसको हम सब्जेक्ट सबसे पहले लिखेंगे। अब इसमें देखेंगे कि मैंने कहा कि क्या राधिका मुझसे कल मिली, तो कौन मिली, यानी कि राधिका। तो राधिका सब्जेक्ट है और ये राधिका बदलेगा भी नहीं, क्योंकि जब थर्ड पर्सन होता है तो थर्ड पर्सन का चेंजिंग नहीं होता है, यानी कि हो जाएगा राधिका। अब ये देखिए पास्ट इंडिफिनिट में है, तो जब पास्ट इंडिफिनिट में रहता है और रिपोर्टिंग स्पीच पास्ट टेंस में होता है तो पास्ट इंडिफिनिट को हम क्रमशः पास्ट परफेक्ट में बदल देते हैं। तो Radhika had meet, had Radhika meet me yesterday का हो जाएगा the previous day, the previous day. ठीक, अब हम लोग फिर से ऐसे सेंटेंस को देख लेते हैं जो डब्ल्यू एच वर्ड से स्टार्ट होते हैं। चलिए फिर से ध्यान दीजिए, यदि रिपोर्टेड स्पीच का sentence interrogative words, interrogative words यानी कि what, where, why, when, which, how many, how much, etc, अगर इन वर्ड से स्टार्ट हो तो सेड या सेड टू को आस्क्ड में, इनक्वायर्ड में, क्वेश्चन्ड में, इंट्रोगेटेड में बदल करके कामा और इन्वर्टेड कामा को हटा देते हैं और उसके स्थान पर कनेक्टिविटी के रूप में उसी interrogative वर्ड्स जो वहाँ पर रहता है उसी interrogative वर्ड को हम कनेक्टिविटी के रूप में कनेक्टिविटी के रूप में रख देते हैं जो उस वाक्य में दिया रहता है, और शेष वाक्य को अफर्मेटिव सेंटेंस में बदल देते हैं और बाकी शेष नियम जो रहता है वह पूर्ववत रहता है। जैसे जब इसका हम इनडायरेक्ट बनाएंगे तो राधा सेड टू मी को, सेड टू को हम आस्क्ड में बदल दें या क्वेश्चनड में बदल दें या इंट्रोगेटेड में बदल दें या तो फिर इंक्वायर्ड में बदल दें। देखिए कैसे, राधा, राधा यहाँ मैं क्वेश्चन कर रहा हूँ, Radha questioned me, comma inverted comma हटाएंगे, यहाँ इफ या वेदर नहीं लगाएंगे, ध्यान दीजिएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ इंट्रोगेटिव वर्ड दिया गया है, तो इसी इंट्रोगेटिव वर्ड को हम कनेक्टिविटी के रूप में यूज कर देंगे। अब इसको यूज करने के बाद सब्जेक्ट यानी कि है, इसको अफर्मेटिव सेंटेंस बनाना है तो subject helping verb main verb का यूज करेंगे। तो सब्जेक्ट तो मिल रहा है यू, और राधा ने मुझसे कहा कि तुम कौन हो, यानी कि मैं कौन था, यानी कि हु आई। अब देखिए यह प्रेजेंट में है तो प्रेजेंट क्रमशः पास्ट में बदल जाएगा, यानी कि हु आई वाज, और यहाँ इंट्रोगेटिव मार्क भी नहीं लगाएंगे। नेक्स्ट है सी सेड टू मी, तो जब हम इसका इनडायरेक्ट बनाएंगे तो हो जाएगा सी, अब सेड टू को आप आस्क्ड में बदलेंगे, क्यों? क्योंकि रिपोर्टेड स्पीच इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, तो हो जाएगा she asked me, comma inverted comma हटा देंगे, और यहाँ देखिए इंट्रोगेटिव वर्ड दिया है तो इसी को हम कनेक्टिविटी के रूप में लिखेंगे। अब यहाँ से अफर्मेटिव सेंटेंस में चेंज करना है। अफर्मेटिव सेंटेंस का मतलब यहाँ सब्जेक्ट सबसे पहले आएगा और सब्जेक्ट इसमें है यू, और वह मुझसे कही कि तुम क्या कहना चाहते हो, यानी कि मैं क्या कहना चाहता था, पास्ट में बदल जाएगा क्योंकि रिपोर्टिंग स्पीच भी पास्ट में है, यानी कि व्हाट आई। अब देखिए यह प्रेजेंट इंडिफिनिट है तो यह पास्ट इंडिफिनिट में बदलेगा, तो जब पास्ट इंडिफिनिट में बदलेगा तो वांट का सेकेंड फॉर्म लगेगा, यानी कि what I wanted to say, what I wanted to say, और ये इंट्रोगेटिव मार्क नहीं बल्कि फुल स्टॉप लगाएंगे। दो एग्जाम्पल हम लोग और देख लेते हैं। देखिए इस पर थोड़ा विशेष ध्यान देना होगा। अगर डायरेक्ट सेंटेंस में सर, मैडम, योर ऑनर का प्रयोग हो तो आस्क्ड के साथ रिस्पेक्टफुली का प्रयोग कर दीजिए और सर, मैडम, योर ऑनर का प्रयोग मत कीजिए। और डियर, डार्लिंग, बिलव्ड का प्रयोग हो तो आस्क्ड लविंगली या आस्क्ड अफेक्शनेटली का प्रयोग कीजिए, और इन वर्ड्स को यानी कि डियर, डार्लिंग और बिलव्ड का प्रयोग मत करें। जैसे जब हम इनडायरेक्ट बनाएंगे तो हो जाएगा आई आस्क्ड, आस्क्ड हो जाएगा क्योंकि यह interrogative सेंटेंस है। अब ऐसे में मैडम दिया है तो मैडम मत लगाइए। अब चूंकि मैडम है, सर है, योर ऑनर है, तो इसको रिस्पेक्टफुली कर दीजिए, रिस्पेक्टफुली, रिस्पेक्टफुली। और कामा इन्वर्टेड कामा हटा करके जो interrogative वर्ड है इसी को आप कनेक्टिविटी के रूप में लिख दीजिए। अब इसको अफर्मेटिव सेंटेंस बनाना है। मैंने कहा कि why are you so nervous, आप इतनी उदास क्यों हैं, यानी कि वह उदास क्यों थी, यानी कि यू की जगह हो जाएगा शी वाज, और ये प्रेजेंट है तो पास्ट में बदल जाएगा, she was so nervous, interrogative mark नहीं लगाएंगे। अब यहाँ देखिए इसका जब इंट्रो, इसका जब इनडायरेक्ट बनाएंगे, माय वाइफ सेड, मेरी पत्नी ने कहा, तो इस सेड को हम किसमें बदल देंगे, आस्क्ड में बदल देंगे, माय वाइफ आस्क्ड। अब यहाँ देखिए डार्लिंग है ना, तो आस्क्ड के साथ जब डार्लिंग दिया हो, डियर दिया हो, बिलव्ड दिया हो, तो इसको लविंगली कर दीजिए, लविंगली या अफेक्शनेटली कर दीजिए। उसके बाद कनेक्टिविटी के रूप में आपको लगाना नहीं है कुछ, तो यहाँ विच का ही प्रयोग हो जाएगा। अब जो विच होता है यह एडजेक्टिव का काम कर रहा है, तो इसके साथ कलर भी आ जाएगा, विच कलर। अब देखिए यहाँ मेरी पत्नी ने कहा कि कौन सा कलर तुम अधिक पसंद करते हो, यानी कि कौन सा कलर मैं अधिक पसंद करता था, यानी कि विच कलर आई लाइक्ड, ये प्रेजेंट इंडिफिनिट में है तो ये पास्ट इंडिफिनिट में हो जाएगा, I liked most, interrogative mark नहीं लगेगा। तो इस तरह से हम लोगों का चूंकि चैप्टर तो बड़ा हो गया, लेकिन हम लोगों ने कंप्लीट पढ़ा है। और जब भी आप हमारा वीडियो देखिए तो लास्ट तक देखिए, आपने लास्ट तक देख लिया है तभी आप मुझे सुन रहे हैं, तो लास्ट तक देखा कीजिए, सारा कुछ क्लियर हो जाएगा, इंग्लिश में कोई भी कमी नहीं रह जाएगी। और एक बार मैं और कहूँगा कि आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। Thank you very much.